गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, नमस्कार। Devbhoomi Education Uttarakhand में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम State PCS सीरीज़ के अंतर्गत SET-6 आपके लिए लेके आए हैं, जिसमें हम Himachal Pradesh administrative service and combined competitive preliminary examinations 2020 के क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे, जो हिमाचल पीएससी द्वारा 26/9/2021 को कंडक्ट कराया गया था। इसके क्वेश्चन पेपर को हम सॉल्व करेंगे, जिसमें हम total 100 question general study के सॉल्व करेंगे। शुरू करते हैं आज के क्वेश्चन पेपर का पहला प्रश्न। Who was the author of book Gulamgiri? Gulamgiri पुस्तक के लेखक कौन हैं? इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा, इसका आंसर महात्मा ज्योतिबा फुले इसका राइट आंसर हो जाएगा। गुलामगिरी जो पुस्तक लिखी गई थी ये महात्मा ज्योतिबा फुले द्वारा लिखी गई थी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, in which year the Indian University Act was pass? किस वर्ष भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पारित हुआ था? ये पास हुआ था आपका 1904 में इंडियन यूनिवर्सिटी एक्ट, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम पास हुआ था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which governor general tenure the British Britishers conquer Sindh? किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में ब्रिटिशों ने सिंध पर विजय प्राप्त की थी? वो गवर्नर जनरल लॉर्ड एलनबरो थे। लॉर्ड एलनबरो के कार्यकाल में ब्रिटिशों ने सिंध पर विजय प्राप्त की थी। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, shifting cultivation in Jharkhand state is known as. Jharkhand राज्य में स्थानांतरित कृषि को किस नाम से जाना जाता है? इसका सही आंसर आपका हो जाएगा कुरवा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। कुरवा झारखंड में स्थानांतरित खेती के नाम से जाना जाता है। जो शिफ्टिंग कल्टीवेशन होती है झारखंड में, ये कुरवा नाम से जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following pair is not correctly matched? आपको बताना कौन सा पेयर यहाँ पे करेक्ट मैच नहीं है। इस जो फर्स्ट पेयर यहाँ पे दिया गया है, कोस, कोसी अनुवर्ती नदी, कोसी कंसीक्वेंट रिवर, ये रॉन्ग हो जाएगा। ये पेयर यहाँ पे सुमेलित नहीं है, इसलिए ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नर्मदा रिफ्ट वैली इसका सही है, सतलज एंटीसीडेंट रिवर है और घग्गर एंडोरिक रिवर, एंडोरिक रिवर है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following glacier is located in the Karakoram range of Himalayan region? निम्नलिखित में से कौन सा हिमनद हिमालय क्षेत्र की कराकोरम श्रेणियों में स्थित है? इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, बेफो जो हिमनद है, जो बेफो ग्लेशियर है, is located in the Karakoram range of Himalayan region. Option D इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किर्गीज रिफर टू, जो किर्गीज संदर्भित करता है। फ्रेंड जो किर्गीज है ये ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मवेशी चराने वाले, किर्गीज जनजाति है एक, कैटल हर्डर के नाम से जाने जाते हैं, मवेशी को चराने वाली जनजाति किर्गीज ईस्ट अफ्रीका में ये पाई जाती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा सेवन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पिग्मीज जो जाति पूछी गई थी State PCS Uttarakhand में, ये ईस्ट अफ्रीका में है और उत्तराखंड इंडिया में ये अंडमान निकोबार में निवास करती है पिग्मी जनजाति। और किर्गीज जनजाति आपकी कैटल हर्डर वाली है, मवेशी चराने वाली को संदर्भित करता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Alps mountain change related to, Alps पर्वत श्रृंखला का संबंध किससे है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड, ये क्वेश्चन भी स्टेट उत्तराखंड पीएससी एग्जाम में रिपीट किया गया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो आल्प्स पर्वत श्रृंखला का संबंध है ये यूरोप में, यूरोप से संबंध है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। Next question, the water holding capacity is highest in, जल धारण क्षमता सबसे अधिक होती है। ऑप्शन दिए गए हैं, आपको इसका राइट आंसर बताना है। इसका सही आंसर आपका हो जाएगा क्लेवी, क्लेई सॉइल जो होती है, मृण्मय मृदा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। जल धारण क्षमता सबसे अधिक होती है clayey soil is right answer of question number nine. Next question है which leader was not member of constitutional draft committee, कौन सा नेता संविधान की प्रारूप समिति का सदस्य नहीं था? इसका सही आंसर आपका हो जाएगा option A Jawaharlal Nehru is was not the member of constitutional draft committee, जो प्रारूप समिति के सदस्य नहीं थे जवाहरलाल नेहरू। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following officers can remove from his office by the governor, निम्न में से किस अधिकारी को राज्यपाल पदच्युत कर सकता है? तो ये एडवोकेट जनरल, राज्य महा महाअधिवक्ता, आर्टिकल 165, 165 के अंतर्गत एडवोकेट जनरल की नियुक्ति गवर्नर द्वारा की जाती है और he can remove his office by the governor. किस अधिकारी को राज्यपाल पदच्युत कर सकता है? एडवोकेट जनरल को राज, राज्यपाल इसको हटा सकता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाता है। फ्रेंड्स इसको नोट कर लीजिए, आर्टिकल 165, 165 में एडवोकेट जनरल की नियुक्ति गवर्नर के द्वारा की गई, की जाती है भारतीय संविधान के आर्टिकल 165 में। अगला क्वेश्चन है by which time governor has to return an ordinary bill to concern state legislative assembly for reconsideration. राज्यपाल किसी सामान्य बिल को अपनी राज्य विधानसभा में पुनर्विचार हेतु कितने समय तक वापस भेज सकता है? इसका सही आंसर हो जाएगा, इसकी कोई भी सीमा नहीं है, no there is no time limit. Option D इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसी भी कोई भी समय सीमा तक <clears throat> सामान्य बिल को अपनी राज्य विधानसभा में पुनर्विचार हेतु वापस भेज सकता है, जिसमें कोई भी समय सीमा नहीं है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है the sustainable development goal good health and wellbeing has shown improvement in India due to, सतत विकास लक्ष्य अच्छा स्वास्थ्य और कल्याण में भारत में किस कारण सुधार हुआ है? ये आपको बताना है भारत में किस कारण सुधार हुआ है। नेक्स्ट इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, मातृ मृत्यु दर में गिरावट, decline in maternal mortality rate. Option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। फ्रेंड जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट की अवधारणा कंसेप्ट है ये ब्रंटलैंड कमीशन 1987 रिपोर्ट के आधार पर हुई थी और हाल ही में ये स्टेट PCS उत्तराखंड में ये क्वेश्चन मुख्य परीक्षा में पूछा गया था। आप इसको नोट कर लीजिएगा।
ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, national mission for sustainable agriculture has been launch to. सतत कृषि के लिए राष्ट्रीय मिशन एन एम एस ए राष्ट्रीय मिशन की कब शुरू हुआ था और सतत विकास सतत कृषि के लिए एक राष्ट्रीय मिशन शुरू किया गया था। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option A, enhance agriculture productivity by integrated farming. आपको कमेंट में बताना है कि national mission for sustainable agriculture कब लॉन्च हुआ, इसकी डेट आपको बतानी है कमेंट सेक्शन में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। एकीकृत खेती द्वारा कृषि उत्पादकता बढ़ाने के लिए सतत कृषि के लिए मिशन शुरू हुआ था, राष्ट्रीय मिशन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the government has release a new four colour classification scheme for industries based on their their pollution potential which is not correct in this regard. सरकार ने उद्योगों के लिए उनकी प्रदूषण क्षमता के आधार पर एक नई चार रंग वर्गीकरण योजना जारी की। इस संबंध में कौन सा सही नहीं है? आपको रॉन्ग स्टेट रॉन्ग ऑप्शन चुनना है। इसका सही आंसर आपका हो जाएगा option D, none of these इसका राइट आंसर हो जाएगा। The government has release new four colour classification. सरकार ने उद्योगों के लिए उनकी प्रदूषण क्षमता के आधार पर चार रंग न्यू कलर फोर कलर वर्गीकरण क्लासिफिकेशन योजना जारी की। पहला इसमें मध्यम प्रदूषणकारी के लिए नारंगी रंग, नॉट पॉल्यूटिंग वाइट कलर और मोस्ट पॉल्यूटिंग के लिए रेड कलर किया है। यहाँ पे नन ऑफ these इसका राइट आंसर, ये सभी इसमें ये वर्गीकरण में हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, what is the minimum calorie requirement in rural area for measuring poverty. गरीबी मापने के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में न्यूनतम कैलोरी की आवश्यकता क्या है? इसका सही आंसर आपका हो जाएगा चौबीस सौ calorie per person a day इसका राइट आंसर हो जाएगा। चौबीस सौ कैलोरी प्रति व्यक्ति प्रतिदिन ये गरीबी मापने के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में न्यूनतम कैलोरी की आवश्यकता है। चौबीस सौ इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, the phenomena of demographic dividend of a country is related to. Important question है, काफ़ी बार रिपीट हुआ है। किसी देश के जनसांख्यिकीय लाभांश की परिघटना संबंधित है। ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ यूपीपीसीएस में। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option D, an increase in the population in working age group. कार्यशील आयु वर्ग में जनसंख्या में वृद्धि। फ्रेंड्स, जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है ये पंद्रह से उनसाठ वर्षों के एज ग्रुप में वर्किंग एज ग्रुप, जो पंद्रह से उनसाठ वर्ष का जो वर्किंग एज ग्रुप है, an increase in population in working age group, जो कार्यशील जनसंख्या हमारी पंद्रह से उनसाठ वर्ष का जो एज ग्रुप है उसे जनसंख्या जनसंख्या की जनसंख्या संख्या लाभांश की परिघटना से संबंधित है। The phenomena of demographic dividend of countries related to, option D इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sankalp is launch to provide. Sankalp प्रदान करने के लिए शुरू किया गया था। संकल्प एक स्कीम है सेंट्रल गवर्नमेंट की। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option D, market relevant training to youth. युवाओं को बाजार प्रासंगिक प्रशिक्षण के लिए संकल्प योजना शुरू की गई थी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। According to F R B M act India's fiscal deficit should not exceed. F R B M act, ये क्वेश्चन भी Uttarakhand State पीसीएस में मुख्य परीक्षा में पूछा गया था। एफ आर बी एम एक्ट के अकॉर्डिंग इंडिया का जो फिस्कल डेफिसिट है, राजकोषीय घाटा अधिक नहीं होना चाहिए। ये इसका सही आंसर आपको हो जाएगा तीन प्रतिशत ऑफ जीडीपी, सकल घरेलू उत्पाद का तीन प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। एफआरबीएम एक्ट के अनुसार भारत का राजकोषीय घाटा fiscal deficit should not exceed three percent of GDP. Option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है which of the following statement is not correct. यहाँ पे चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। इसमें जो स्टेटमेंट सही नहीं है ये है option B, slaked lime slowly create a layer of calcium nitrate on the walls during white washing. बुझा हुआ चूना सफ़ेद धुलाई के दौरान दीवारों पर धीरे धीरे कैल्शियम नाइट्रेट की एक परत बनाता है। ये रॉन्ग ऑप्शन है। पहला ऑप्शन सही है, कैल्शियम ऑक्साइड जल के साथ तीव्र अभिक्रिया करके चूना बनाता है। सिल्वर क्लोराइड सूर्य के प्रकाश के प्रति संवेदनशील होता है। अपघटन प्रक्रिया अपघटन अभिक्रियाओं में अभिकारकों को तोड़ने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ये तीन स्टेटमेंट सही है, बी रॉन्ग है। अगला क्वेश्चन है कौन सा कथन करेक्ट है, आपको सही कथन बताना है। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option C, the mass density of kerosene is less than water. जो मिट्टी का तेल होता है उसकी जो द्रव्यमान घनत्व होता है उसका पानी से कम होता है। The mass density of kerosene is less than of the water. Option D, option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement is not correct. कौन सा कथन सही नहीं है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option A, during dental caries bacteria act on saliva to produce acid. दंत क्षय के दौरान जीवाणु लार पर अम्ल उत्पन्न करने का कार्य करते हैं। ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा और अन्य स्टेटमेंट यहाँ पे राइट है। Blood pressure is much greater in artery than in veins. धमनियों में नसों की तुलना में रक्तचाप अधिक होता है। जो नॉर्मल सिस्टोलिक प्रेशर होता है ये एक सौ बीस एम एम ऑफ एच जी होता है और diastolic diastolic pressure 80 M M of H G होता है। Dental plaque is cause by de mineral demineralization of enamels होता है। दांतों की मैल इनेमल के विखन विखनिजीकरण के कारण होती है। ये तीनों स्टेटमेंट राइट है। ऑप्शन जो फर्स्ट है ये रॉन्ग चुनना था आपको, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है which of the following statement is correct. कौन सा कथन सही है? इसमें जो सही कथन है आपका ऑप्शन सी सही है। Breakdown of breakdown of pyruvate in yeast is in the absence of oxygen yield ethanol. Oxygen के अभाव में यीस्ट पायरुवेट का टूटकर एथेनॉल बनना, पायरुवेट का टूटकर एथेनॉल बनना इसका राइट आंसर हो जाएगा। Breakdown of pyruvate in yeast in the absence of oxygen yield ethanol, option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये राइट स्टेटमेंट है, अन्य यहाँ पे रॉन्ग स्टेटमेंट है। तेईस का आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन है what is the name of the chariot of Lord Jagannath during recent Rath Yatra. हाल ही में रथ यात्रा के दौरान भगवान जगन्नाथ के रथ का नाम क्या था? आपको इसका आंसर बताना है। ये रथ का नाम था नंदी घोष, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। E Medha portal is related to what? E Medha portal किससे संबंधित है? ये friends online public access catalogue for Indian medical heritage book, भारतीय चिकित्सा विरासत पुस्तकों के लिए ऑनलाइन सार्वजनिक पहुंच सूची ई मेधा पोर्टल के अंतर्गत आती है। ई मेधा पोर्टल, ये ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी।
अगला क्वेश्चन है, what is true about O O C I overseas citizen of India card scheme. Overseas citizen of India card योजना के बारे में कौन सा कथन यहाँ पे सही है? इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा option, option A, the card holder, जो ओ सी आई कार्ड होल्डर होते हैं can gets multipurpose life time visa to visit India. Card OCI card धारक को भारत आने के लिए बहुउद्देशीय लाइफ टाइम वीज़ा मिलता है। ये ओसीआई कार्ड धारक की पहचान है, इसकी विशेषता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, which foreign countries contingent took part in Republic Day parade 2021 में? गणतंत्र दिवस परेड 2021 में किस विदेश मंत्री, किस विदेशी देश की टुकड़ी ने भाग लिया था? जो गणतंत्र दिवस 2021 की परेड हुई थी उसमें किस विदेशी देश की टुकड़ी ने भाग लिया था? इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ये बांग्लादेश के जो, जो कंटिजेंट थी इसने भाग लिया था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, which is the latest country with whom India has establish two plus two dialogue recently. वह नवीनतम देश कौन सा है जिसके साथ भारत ने हाल ही में टू प्लस टू संवाद स्थापित किया? तो फ्रेंड्स ये यूएसए के साथ टू प्लस टू संवाद स्थापित किया था। आपको कमेंट में बताना है टू प्लस टू डायलॉग में कौन से कंट्री शामिल हैं, फोर कंट्रीज में टोटल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty nine, question number twenty nine, sorry friends, जो टू प्लस टू डायलॉग है ये रसिया के साथ संवाद अभी हाल ही में भारत द्वारा किया गया था। नवीनतम देश कौन सा जिसके साथ भारत ने हाल ही में टू प्लस टू संवाद स्थापित किया? ये रसिया इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा, सॉरी फॉर मिस्टेक। अगला क्वेश्चन है, who is appointed as new prime minister of Italy in February 2021? इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option A Mario Draghi. Mario Draghi फरवरी 2021 में इटली के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया था इनको। अगला क्वेश्चन है, which of the these countries become member of the Shanghai Cooperation in 2017? Shanghai Cooperation, Shanghai Cooperation Organisation SCO जो 2017 में कौन सा देश 2017 में शंघाई कॉर्पोरेशन के सदस्य बने? आपको इसका राइट आंसर आपको बताना है। इसमें इंडिया और पाकिस्तान शंघाई कॉर्पोरेशन के जो मेंबर्स बने थे 2017 में, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा वन, इंडिया और Pakistan becomes member of Shanghai Cooperation in 2017, option D इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, arrange the following Gandhi Peace Prize award winning personality institution in chronological order on the basis of year award were confer on them. निम्नलिखित गांधी शांति पुरस्कार विजेता व्यक्तियों एवं संस्थानों को वर्ष के आधार पर उनके काल कालानुक्रमिक क्रम में व्यवस्थित करना है आपको। इसका सही क्रम आप सबसे पहले किसको गांधी शांति पुरस्कार मिला, यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी सबसे पहले एकल अभियान ट्रस्ट, एकल अभियान ट्रस्ट, एकल अभियान ट्रस्ट को गांधी शांति पुरस्कार मिला था। उसके बाद योहेल ससाकावा को, then Qaboos bin Said al Said को मिला। लास्ट में शेख मुजीबुर रहमान बांग्लादेश के हैं ये, इनको गांधी शांति पुरस्कार मिला। तो ये इसका करेक्ट सीक्वेंस हो गया थ्री वन फोर टू, इसका करेक्ट सीक्वेंस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, there are two statement for each questions, in the light of these statement choose the most appropriate answer. यहाँ पे बत्तीस क्वेश्चन नंबर बत्तीस से इकतालीस तक जो निर्देश, दिशा निर्देश दिए गए हैं, इनमें दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है कौन से स्टेटमेंट सही हैं और कौन से, कौन से स्टेटमेंट यहाँ पे रॉन्ग है। जो क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है, इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी। इसमें स्टेटमेंट फर्स्ट करेक्ट है और स्टेटमेंट सेकंड इज इनकरेक्ट। जो अठारह सौ तैंतीस के चार्टर अधिनियम में दासता को समाप्त करने का प्रावधान था, ये स्टेटमेंट करेक्ट है और सेकंड स्टेटमेंट इनकरेक्ट है। There was a provision in charter act of अठारह सौ तैंतीस टू एबोलिश स्लेवरी। जो दासता थी उसको समाप्त करने का प्रावधान अठारह सौ तैंतीस के चार्टर एक्ट में था, ये स्टेटमेंट राइट है। और जो स्टेटमेंट सेकंड है, जो अठारह सौ पचपन में ब्रिटिश ने अवध की रियासत को कुशासन का आरोप लगाकर अपने साम्राज्य में विलय कर दिया था, ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा, इसलिए ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है थर्टी थ्री का, young Bengali movement was started by Sisir Kumar Ghosh और Prarthana Samaj was establish in Bombay in अठारह सौ पैंसठ। प्रार्थना समाज की स्थापना अठारह सौ पैंसठ में हुई थी और यंग बंगाली आंदोलन शिशिर कुमार घोष ने शुरू किया। ये दो स्टेटमेंट है, आप इस, आपको इसमें राइट स्टेटमेंट बताना है। इसमें फर्स्ट स्टेटमेंट, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option B, both statement incorrect. Friends, इसमें दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। यंग बंगाल मूवमेंट ये हेनरी डिरोजियो द्वारा शुरू किया गया था, हेनरी विवियन डिरोजियो द्वारा ये शुरू किया गया था, ये शिशिर कुमार घोष द्वारा नहीं किया गया था। प्रार्थना समाज ये अठारह सौ छप्पन में था, कि अठारह सौ पैंसठ में, दोनों स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, कंटेनर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया रक्षा मंत्रालय के अधीनस्थ है, समर्पित माल ढुलाई कॉरिडोर कॉरपोरेशन लिमिटेड रेल मंत्रालय के अधीन है। इसमें आपको आंसर बताना है क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का, इसका आंसर डी हो जाएगा। स्टेटमेंट फर्स्ट इनकरेक्ट है और स्टेटमेंट सेकंड करेक्ट है। यहाँ पे जो स्टेटमेंट फर्स्ट ये गलत है और ये सेकंड है, इसलिए थर्टी फोर का आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन डी में ही है स्टेटमेंट, कथन एक गलत है, कथन दो सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यूपैम तथा कानकोवा कानकोना गोवा राज्य के मुख्य बॉक्साइट भंडार क्षेत्र हैं। भारत में बॉक्साइट के भंडार मुख्यतः लेटराइट चट्टानों से जुड़े हैं, प्रायः परतों के रूप में पाया जाता है। इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए में बोथ स्टेटमेंट आर राइट। जो थर्टी फाइव क्वेश्चन का जो आंसर होगा ऑप्शन ए, दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे राइट हैं। क्यूपैम क्यूपैम और कानकोआ गोवा राज्य के बॉक्साइट भंडार क्षेत्र हैं। ये स्टेटमेंट राइट है, ये गोवा में चीफ बॉक्साइट डिपॉजिट एरिया है। Most of the bauxite deposit in India are associated with laterite and occur generally as sheets. Laterite चट्टानों से जुड़े हैं बॉक्साइट के भंडार। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे राइट हैं, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Mahatma Gandhi gave slogan of do and die during Quit India movement. Mahatma Gandhi द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान करो या मरो का नारा दिया गया था। Subhash Chandra Bose establish Forward Bloc in 1939। उन्नीस सौ उनचालीस में सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड दल की स्थापना की थी। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे राइट हैं। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गांधी जी ने दिया था do and die का नारा और सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस में की थी। दोनों स्टेटमेंट राइट हैं, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन है, 1942 में एस एन टैगोर ने, सुरेंद्र नाथ टैगोर ने इंडियन रेवोल्यूशनरी कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना की। और सेकंड स्टेटमेंट है, 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया। इसका जो राइट जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी में statement one is correct and statement two is incorrect. जो फर्स्ट स्टेटमेंट है ये राइट है, जो 1942 में एस एन टैगोर ने इंडियन रिवोल्यूशनरी कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना की, ये स्टेटमेंट राइट है और ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने 13 दिसंबर को उद्देश्य प्रस्ताव प्रस्तुत किया था, ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा। आपको कमेंट में लिखना था, कमेंट में लिखना है कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन कब पास किया गया था, उसकी डेट आपको कमेंट में करनी है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, revenue deficit is excess of revenue expenditure over revenue receipt. राजस्व घाटा राजस्व प्राप्तियों पर राजस्व व्यय की अधिकता है। प्रभावी राजस्व घाटा राजस्व घाटे और पूंजीगत संपत्ति निर्माण के अनुदान का अंतर है। इसका जो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे राइट हैं। राजस्व घाटा राजस्व प्राप्तियों पर राजस्व व्यय की अधिकता है और प्रभावी राजस्व घाटा राजस्व घाटे और पूंजीगत संपत्ति निर्माण के अनुदान का अंतर है। दोनों यहाँ पे सही स्टेटमेंट हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the amount of usable energy remain constant as it pass from one trophic level to another trophic. एक पोषक स्तर से दूसरे पोषक स्तर तक पहुंचने में प्रयोग प्रयोग योग्य ऊर्जा की मात्रा स्थिर रहती है। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option B. Both statement one and two incorrect हो जाएंगे फ्रेंड्स। इसका आंसर है बी, 36 का आंसर है बी। बोथ स्टेट दोनों कथन गलत हैं। 39 का जो आंसर है बी इसका राइट आंसर, दोनों यहाँ पे रॉन्ग स्टेटमेंट है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Ruhr Valley of Germany is world greatest mining and industrial region. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फ्रेंड, ये भी रिपीट हुआ है। जर्मनी की रूर घाटी विश्व का सबसे बड़ा खनन और औद्योगिक केंद्र है। Boston is important ship building centre in USA. इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे राइट है। रूर वैली जर्मनी की में सब विश्व का सबसे बड़ा माइनिंग एंड इंडस्ट्रियल रीजन है और Boston is important ship building centre USA का सबसे संयुक्त राज्य अमेरिका में बोस्टन पोत निर्माण का महत्वपूर्ण केंद्र है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर, ऑप्शन ए इसका ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे राइट है, both statement are correct. Next question है, मलक्का जल डमरू हिंद महासागर और प्रशांत महासागर के बीच एक शिपिंग चैनल है और इरावदी नदी तंत्र का संबंध इंडोनेशिया से है। इसमें जो स्टेटमेंट, दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे आपको इस बताना कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन सी। ऑप्शन सी में जो है स्टेटमेंट पहला जो यहाँ पे सही है और जो दूसरा स्टेटमेंट ये इनकरेक्ट है। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option C. Option C Malacca जल डमरू हिंद महासागर और प्रशांत महासागर के मध्य शिपिंग चैनल है, ये स्टेटमेंट राइट हो जाएगा। और Irrawaddy river system is related to Indonesia, ये गलत, ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा। आपको कमेंट में बताना इरावदी रिवर सिस्टम किस देश से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, arrange the following event in chronological order. ये कोड वाले क्वेश्चन थर्टी, थर्टी टू से थर्टी, थर्टी टू से फोर्टी वन तक थे। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू है, निम्नलिखित घटनाओं को काल, कालानुक्रमिक क्रम में क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में व्यवस्थित करना आपको। सी आर दास की मृत्यु, साइमन कमीशन की नियुक्ति, क्रांतिकारी जतिन दास की मृत्यु और नेहरू रिपोर्ट। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। सबसे पहले सी आर दास की जो मृत्यु हुई थी, उसके बाद साइमन कमीशन अपॉइंटेड हुआ था नाइनटीन ट्वेंटी सेवन में, और डेथ ऑफ रेवोल्यूशनरी, उसके बाद नेहरू रिपोर्ट नाइनटीन ट्वेंटी एट में नेहरू रिपोर्ट आई थी, और लास्ट में हुआ था डेथ ऑफ रेवोल्यूशनरी जतिन दास की जो मृत्यु हुई थी। और इस प्रकार से वन टू फोर थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा फोर्टी टू का। अगला क्वेश्चन है, arrange the arrange these later Mughal बादशाह क्रोनोलॉजिकली। मुगल बादशाहों का काल कालानुक्रमिक क्रम आपको व्यवस्थित करना है। इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा ऑप्शन ए, जहांदर शाह सबसे पहले आए थे, उसके बाद फारूक सियर, उसके बाद अहमद शाह और लास्ट में आलमगीर सेकंड। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, arrange the following rivers from east to west direction. नदियों को पूर्व से पश्चिम की क्रम में रखना है आपको। इसका राइट आंसर आपको हो जाएगा बी। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा two one three four, two one three four. <clears throat> Two में है तीस्ता रिवर सबसे पहले ईस्ट में आ जाएगी, उसके बाद कोसी रिवर आ जाएगी, देन गंडक रिवर, और लास्ट जो वेस्ट की तरफ है शारदा नदी आ जाएगी। Two one three, option B इसका राइट आंसर होगा two one three four. Next question है, arrange the following countries from north to south. North से साउथ इन कंट्री को आपको अरेंज करना है। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी वन टू थ्री फोर। ये सही, सही क्रम है। नॉर्वे सबसे नॉर्थ में है, नॉर्थ, और उसके बाद डेनमार्क है, then Austria, then Spain. Norway, Denmark, Austria, Spain, ये नॉर्थ टू साउथ का सही क्रम है। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण से उत्तर की ओर व्यवस्थित करना है आपको। महासागर यहाँ पे दिए गए हैं, महासागर और बे बंगाल महासागर और खाड़ियाँ दी गई हैं। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, टू थ्री फोर वन। सबसे पहले गल्फ ऑफ मैक्सिको, ये साउथ से नॉर्थ की तरफ आपको इसको लगाना है। साउथ में गल्फ ऑफ मैक्सिको आ जाएगी, उसके बाद हडसन बे आ जाएगा, देन बैफिन बे, बैफिन की खाड़ी, और सबसे नॉर्थ में आपका आ जाएगा आर्कटिक ओशन। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, put these agrarian movement in chronological order with date of their start. किन किसान आंदोलनों को इनके प्रारंभ की तिथि के आधार पर काल क्रमानुसार में रखें। इसका सही आंसर आपका जो हो जाएगा ये ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे पहले Champaran Satyagraha, then Kheda peasant movement, Kheda किसान आंदोलन उसके बाद आया था उन्नीस सौ अठारह में, उन्नीस सौ सत्रह में चंपारण, उन्नीस सौ अठारह में Kheda peasant movement, Moplah peasant movement उन्नीस सौ इक्कीस और बारदोली मूवमेंट लास्ट में आया था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फोर्टी सेवन का जो आंसर है बी इसका राइट, थ्री टू इस प्रकार से three two three two four one इसका सही कोड हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, arrange the following steps in relation to self group in correct sequence. स्वयं सहायता समूह के संबंध में निम्नलिखित को सही अनुक्रम में व्यवस्थित कीजिए। इसका सही अनुक्रम आपको लगाना है। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option C three. Identifying the area and forming a group of women with common interest. क्षेत्र की पहचान और सर्वमान्य हितों के साथ महिलाओं महिलाओं का समूह गठित करना। उसके बाद सेकंड स्टेटमेंट आ जाएगा, समूह के साथ नियमित सभाएं आयोजित करना, और उसके बाद योगदान के लिए राशि का फैसला करना और धन एकत्रित करना, और लास्ट में उधार देना, भुगतान और खाता एवं रिकॉर्ड बनाए रखना। यहाँ पे इसका कोड सी थ्री सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। इन समझौतों पर हस्ताक्षर करने के वर्ष के आधार पर निम्नलिखित चार भारत और अमेरिका रक्षा समझौतों को कालानुक्रमिक क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी थ्री वन टू। सबसे पहले general security of military information agreement G S O M A I M I A, then logistic exchange memorandum association, उसके बाद जो फोर है communication compatibility and security arrangement, और लास्ट में बेसिक एक्सचेंज और corporation agreement B E C A. Option C इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायरेक्शन दी गई है पचास से साठ क्वेश्चन के लिए। दिए गए चार कथनों पर विचार कीजिए, दिए गए विकल्पों में सही उत्तर आपको बताना है। In nineteen in eighteen sixty five high court were establish at Calcutta, Madras, Mumbai. अठारह सौ पैंसठ में कलकत्ता, मद्रास, मुंबई में उच्च न्यायालय स्थापित किए गए। आपको चार स्टेटमेंट्स हैं बताना है कौन से स्टेटमेंट यहाँ पे राइट है। हम क्वेश्चन को नहीं पढ़ेंगे, सीधे इसके आंसर को बताएंगे आपको। इसमें जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन जो ऑप्शन स्टेटमेंट वन एंड टू हैं ये सही उत्तर सही उत्तर यहाँ पे हो जाएंगे।
अठारह सौ पैंसठ में कलकत्ता, मद्रास, मुंबई में उच्च न्यायालय स्थापित किए गए। ये स्टेटमेंट राइट है। और जो सेकंड स्टेटमेंट है, सत्रह सौ इक्यानवे में जोनाथन डंकन ने वाराणसी में एक संस्कृत कॉलेज की स्थापना की। ये दोनों स्टेटमेंट राइट हैं। थर्ड और फोर्थ यहाँ पे रॉन्ग हो जाएगा। पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ पिचासी में सत्रह सौ <clears throat> ये रॉन्ग है। The first telegraph line Calcutta to Agra was open in, ये भी रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा। यहाँ पे चार कथनों में से कथन एक और दो यहाँ पे सही हो जाएंगे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Hyder Ali establish a modern arsenal in Dindigul in सत्रह सौ सत्तावन। हैदर अली ने सत्रह सौ सत्तावन में डिंडीगुल में एक डिंडीगल में एक आधुनिक शस्त्रागार की स्थापना की। हैदर अली की मृत्यु सत्रह सौ तिरासी में हुई थी। आपको बताने कौन से स्टेटमेंट यहाँ पे राइट हैं। स्टेटमेंट फर्स्ट, जो स्टेटमेंट थर्ड एंड फोर हैं ये राइट है। Tipu Sultan planted a tree of liberty at Srirangapatnam. Tipu Sultan ने श्रीरंगपट्टनम में एक स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया था। ये स्टेटमेंट राइट हो जाएगा। Tipu Sultan was a member of Jacobin club. Very important question friend, दोनों स्टेटमेंट ये राइट हो जाएगा। टीपू सुल्तान जैकोबियन क्लब का सदस्य था और टीपू सुल्तान ने श्रीरंगपट्टनम में एक स्वतंत्रता का वृक्ष लगाया था। दोनों स्टेटमेंट और स्टेटमेंट थर्ड एंड फोर यहाँ पे राइट हो जाएंगे। फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Jute is use for making decorative item. Jute का प्रयोग सजावटी सामान बनाने में किया जाता है। कौन से कथन सही है? इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, स्टेटमेंट वन और थ्री यहाँ पे राइट हो जाएंगे। Jute is use for making decorative item और cotton required clear sky during flowering stage. कपा कपास पर फूल आने के समय आकाश बादल रहित होना चाहिए। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। 52 का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वन एंड थ्री स्टेटमेंट यहाँ पे राइट है, वन एंड थ्री इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इंडस वैली साइट्स के संबंध में कौन सिंधु घाटी के कौन से स्थल भारत में है? भारत में कौन से सिंधु घाटी के स्थल हैं? इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, जो धौलावीरा और राखीगढ़ी, धौलावीरा गुजरात में और राखीगढ़ी हरियाणा में, ये भारत में सिंधु घाटी के स्थल हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बेडाइंस मध्य बेड्यून्स जो होती हैं, बेडाइंस मध्य एशिया की घुमंतु जनजाति है। क्रोएट्स क्रोसिया के क्रोशिया के निवासी हैं। इनमें से कौन से स्टेटमेंट्स हैं? 54 में जो राइट जो सही स्टेटमेंट है ये टू एंड फोर है। टू एंड फोर क्रो क्रोएटस क्रोशिया के निवासी हैं और peoples of New Zealand are known as Kiwi. New Zealand के लोगों को कीवी कहा जाता है। ये स्टेटमेंट सही है, ये स्टेटमेंट सही है। एस्किमो लिव इन फिलीपींस, ये रॉन्ग हो जाएगा। अब Bedouins are wandering tribe of Central Asia. Friends जो ब्यूडेंस है ये सेंट्रल एशिया की जनजाति नहीं है। आपको कमेंट में बताना ब्यूडेंस किस देश की घुमंतु घुमंतु जनजाति है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा 54 का। ऑप्शन ए इसका right answer, sorry friend, option A इसका राइट आंसर हो जाएगा। टू एंड फोर स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन है, Miami Beach is centre for many world beauty content. इनमें से बताना आपको कौन से स्टेटमेंट सही है। स्टेटमेंट फर्स्ट एंड फोर यहाँ पे राइट हो जाएगा। मियामी बीच कई विश्व सौंदर्य प्रतियोगिताओं का केंद्र है और Istanbul is formally known as cons known as Constantinople. Istanbul को पहले कॉन्स्टेंटिनोपल के नाम से जाना जाता है, कॉन्स्टेंटिनोपल के नाम से इस्तांबुल को जाना जाता है। स्टेटमेंट फर्स्ट और फोर यहाँ पे राइट हो जाएंगे, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 56, इसका जो यहाँ पे सही स्टेटमेंट जो हो जाएंगे 56 में वन एंड टू यहाँ पे फर्स्ट टू स्टेटमेंट यहाँ पे राइट है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के पारित होने के बाद भाग नाइन जोड़ा गया था और part nine A has been created with passing of the seventy four constitutional amendment. चौहत्तरवें संविधान संशोधन पारित होने के बाद नाइन्थ ए जोड़ा गया था चौहत्तरवें संविधान संशोधन में और नाइन्थ जोड़ा गया था तिहत्तरवें संविधान संशोधन। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर, पहले दो स्टेटमेंट यहाँ पर राइट है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, यहाँ पे जो राइट स्टेटमेंट है 57 में two and three. Justice Ranjan Gogoi join Rajya Sabha after retirement from Supreme Court. Justice Ranjan Gogoi सर्वोच्च न्यायालय से रिटायरमेंट के बाद राज्यसभा में शामिल हुए और Justice P N Bhagwati introduce P I L. Friend, जो पी एन भगवती ने भारत में जनहित याचिका पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन की शुरुआत पी एन भगवती द्वारा भारत में की गई थी नाइनटीन एटीज़ के दशक में। टू एंड थ्री ये इसमें राइट स्टेटमेंट हो जाएंगे, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 58 का जो आंसर है इसमें ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा, one and three statement right है। Ease of living index is release by Ministry of Housing and Urban Affair. Citizen participation survey is an important part of index assessment. नागरिक भागीदारी सर्वेक्षण सूचकांक मूल्यांकन मूल्यांकन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स आवास शहरी मामलों में के मंत्रालय द्वारा जारी किया जाता है। वन एंड थ्री यहाँ पे राइट स्टेटमेंट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है 59, <clears throat> इसमें जो राइट स्टेटमेंट है आपके फर्स्ट एंड फोर यहाँ पे राइट स्टेटमेंट हो जाएंगे। जैविक खेती पोर्टल कृषि मंत्रालय और कृषि विभाग के साथ साथ विज्ञान प्रौद्योगिकी एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय की एक पहल है और यह पोर्टल किसानों की मदद के लिए मूल्य खोज तंत्र प्रदान करता है। स्टेटमेंट वन एंड फोर यहाँ पर राइट हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, blood plasma contain significant amount of antibodies to fight corona virus. चार स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको सही स्टेटमेंट बताना है। ए और सी यहाँ पे सही हो जाएगा, ऑप्शन ए और सी आयोग ने दिया गया, इसका जो एक्सप्लेनेशन जो Answer Key में दिया गया है ए और सी इसका दिया गया है। वन और थ्री और थ्री और वन दो स्टेटमेंट दो ऑप्शन में दो बार रिपीट हुआ है, इसलिए वन और थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। ब्लड प्लाज्मा कंटेन हीमोग्लोबिन, रक्त प्लाज्मा में हीमोग्लोबिन पाया जाता है। रक्त प्लाज्मा में कोरोना वायरस से लड़ने के लिए पर्याप्त मात्रा में एंटीबॉडीज पाए जाते हैं, इसलिए statement one and C both are options are rights.
अगला क्वेश्चन है, डायरेक्शन दिए गए हैं सिक्सटी वन टू सेवेंटी वन के लिए, आपको सूची वन और सूची दो से इनका मिलान करना है। <clears throat> इसका क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन का जो आंसर है ऑप्शन बी इसका सही कोड हो जाएगा। दिल्ली दरबार, जो दिल्ली दरबार है इसकी स्थापना किस वर्ष हुई आपको बताना है। ये अठारह सौ सतहत्तर में दिल्ली दरबार लगा था। सेकंड एंग्लो अफगान वार ये आपका अठारह सौ अठहत्तर में हुआ था। कूका आंदोलन की शुरुआत भारत में अठारह सौ बहत्तर में हुई थी और क्वींस विक्टोरिया डिक्लेयर केसरी हिंद अठारह सौ छिहत्तर, इसका सही आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से कोड जो ऑप्शन बी में जो कोड दिया गया है इसका राइट आंसर हो जाएगा। <clears throat> अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, जलवायु के प्रकार एक तरफ दिए गए हैं, उनके एरिया दिए गए हैं, आपको इसका सम्मिलित करना है। ट्रॉपिकल सवाना जो है, उष्णकटिबंधीय सवाना जो जलवायु है, ये आपकी most of the peninsular plateau में पाई जाती है। प्रायद्वीपीय पठार का अधिकतर भाग, भाग में ये पाई जाती है। ए का मिलान दो से हो जाएगा। हॉट डेजर्ट जो गर्म मरुस्थल हैं ये आपके वेस्टर्न राजस्थान, राजस्थान पश्चिमी राजस्थान में पाए जाते हैं। और पोलर टाइप की जो जलवायु पाई जाती है आपकी जम्मू कश्मीर में, और पोलर टाइप की जलवायु पाई जाती है ध्रुवीय प्रकार की। Monsoon with dry monsoon, monsoon with dry summer, शुष्क ग्रीष्म ऋतु वाला मानसून आपका कोरोमंडल कोस्ट के तमिलनाडु पे पाया जाता है। कोरोमंडल तट जो है तमिलनाडु का। इस प्रकार से ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, लिस्ट वन में अमेंडमेंट दिए गए हैं और लिस्ट टू में उसके विषय दिए गए हैं, आपको इसको सम्मिलित करना है। इसमें जो फर्स्ट अमेंडमेंट, पहला संशोधन आया था भारत में, ये नाइन्थ शेड्यूल इसके थ्रू इंट्रोड्यूस किया गया था। और जो फोर्टी टू, फोर्टी फोर अमेंडमेंट, चौवालीसवां संविधान संशोधन आया, ये राइट टू प्रॉपर्टी को इसमें समाप्त कर दिया गया था और इसको तीन सौ ए में ट्रांसफर कर दिया गया। उन्नीस सौ अठहत्तर में आया था चौवालीसवां संविधान संशोधन। एटी सिक्स संविधान संशोधन राइट टू एजुकेशन भारत में एक ट्वेंटी वन ए आर्टिकल इंट्रोड्यूस किया गया था छियासीवां संविधान संशोधन दो हज़ार दो के अंतर्गत, और एक अप्रैल दो हज़ार दस से भारत में right to education R T I, R T लागू हुआ था। वन हंड्रेड थ्री, एक सौ तीनवां संविधान संशोधन ई डब्ल्यू एस रिजर्वेशन से संबंधित है। आर्टिकल फिफ्टीन सिक्स और आर्टिकल सिक्सटीन सिक्स में इसका प्रावधान भारतीय संविधान में जोड़े गए और ई डब्ल्यू एस को आर्थिक रूप से सुप्रीम कोर्ट द्वारा कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड इसको बताया गया, आर्थिक रूप से आधार आरक्षण को भी जायज़ बताया गया सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में। इस प्रकार से ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल दिए गए हैं और सूची दो में एरिया ऑफ रिजर्वेशन दिए गए हैं, आरक्षण के क्षेत्र, आपको इसका सही आंसर बताना है। इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो कोड ऑप्शन ए में दिए गए हैं, वन का ए, वन का फर्स्ट, बी का थ्री, जो फर्स्ट है आर्टिकल पंद्रह चार और सोलह चार लोकसभा सीटों से संबंधित है।
सिक्सटी फोर, सॉरी फ्रेंड्स, जो सिक्सटी फोर का जो आंसर है ये सी हो जाएगा, सी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। जो ए का कोड है, ए का थ्री, बी का फोर। जो आर्टिकल फिफ्टी फोर, जो पंद्रह चार है, सोलह चार है, ये ओबीसी के लिए, जो अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए आरक्षण का प्रावधान जो किया गया पंद्रह चार और सोलह चार में किया गया। और जो आर्टिकल पंद्रह छः अभी मैंने बताया था ये आपको, पंद्रह छः और पंद्रह सोलह छः में ई डब्ल्यू एस आरक्षण के लिए किया गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं ई डब्ल्यू एस आरक्षण के लिए पंद्रह छः और सोलह छः में इसका प्रावधान किया गया। और जो आर्टिकल दो सौ तैंतालीस है, ये पंचायती राज इंस्टीट्यूट में महिलाओं को जो तैंतीस परसेंट आरक्षण दिया जाता है, ये पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में आर्टिकल दो सौ तैंतालीस डी के तहत दिया जाता है। और लास्ट ऑप्शन है आर्टिकल तीन सौ तीस, ये लोकसभा सीटों से संबंधित है। इस प्रकार से ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। आर्टिकल थ्री थर्टी लोकसभा सीटों से है, थ्री थर्टी जो हो जाएगा, थ्री थर्टी लोकसभा सीटों के आवंटन से है, ऑप्शन सी। एक बार फिर से देख लिया, आर्टिकल पंद्रह चार सोलह चार ओबीसी को आरक्षण के संबंध में है, आर्टिकल पंद्रह छः सोलह छः ई डब्ल्यू एस आरक्षण के संबंध में, आर्टिकल दो सौ तैंतालीस तैंतीस प्रतिशत आरक्षण महिलाओं को पंचायती राज इंस्टीट्यूशन में दिया जाता है। और जो लास्ट है आर्टिकल तीन सौ तीस, ये लोकसभा सीटों से संबंधित है, एरिया ऑफ रिजर्वेशन। इस प्रकार से ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप इसको नोट कर लीजिएगा, ई डब्ल्यू एस और ओबीसी वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है लिटमस, सूची वन और सूची दो का आपको मिलान करना है। इसका जो सही आंसर आपको हो जाएगा, sorry friends question number sixty five है, इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन सी। जो नेट टैक्स शुद्ध राजस्व दिए गए हैं, ये आपको ग्रोथ रेट दिया गया है अठारह उन्नीस का, दो हज़ार अठारह उन्नीस में जो वृद्धि दर हुई है हुई थी, आपको बतानी है दो हज़ार अठारह में नेट टैक्स रेवेन्यू कितना था, ये छः प्रतिशत था और नॉन टैक्स रेवेन्यू बाईस दशमलव तीन प्रतिशत था, ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू eight point four प्रतिशत था, non debt capital receipt minus two point five percent. इस प्रकार से ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सिक्स, इसको आप सही कोड इसको आप इसका आपको बताना है। लिटमस जो होता है लाइकेन लिटमस का कार्य करती हैं, लिटमस लाइकेन हो जाएगा। नाइट्रोजन जो होते हैं, नाइट्रोजन का जो मिलान होगा इसमें, ये चिप्स सील्ड इन पैकेट, जो पैकेट में सील वन चिप्स होते हैं, चिप्स के पैकेट में नाइट्रोजन गैस भरी जाती है। और कैल्शियम हाइड्रो हाइपोक्सी पेटाइट ये टूथ एनिमल्स में होता है, जो हमारे दांत एनिमल होते हैं उनमें कैल्शियम हाइड्रो ऑक्सीपाटाइट पेटाइट होते हैं। और हाइड्रोजन पेरोक्साइड ये आपका एनिमल माइक्रोल एजेंट में यूज होता है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड ऑप्शन डी का टू हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूची वन और सूची टू को आपको सुमेलित करना है। SI unit of power lens की क्या होती है, डायोप्टर होती है, ये जो लेंस की जो क्षमता का मात्रक है ये डायोप्टर है। और इलेक्ट्रिक पोटेंशियल ये वोल्ट में नापा जाता है। और कूलम्ब ये potential difference between two point, potential difference between two point विभवांतर जिसे कहते हैं, ये वोल्टेज में नापा जाता है, वी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और सी जो है ये वाट पर डब्ल्यू ऑब्लिक क्यू इसका राइट आंसर हो जाएगा। दो बिंदुओं के बीच संभावित अंतर डब्ल्यू बाई क्यू पावर के रूप में ये माना जाना जाता है। और SI unit of electric charge ये कूलम्ब होती है, जो विद्युत आवेश की इकाई होती है कूलम्ब, इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस प्रकार से ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 68 है, इसमें आपको सुमेलित बताना है जो पेरिस पेरिस्टैलिक संचार होता है, पेरिस्टैलिक मूवमेंट जो होता है ये एलिमेंट्री कैनाल में होता है, जो आहार नाल में होता है। गैस्ट्रिक ग्लैंड, जो गैस्ट्रिक ग्रंथियां होती हैं, ये इनर लाइनिंग ऑफ स्टोमक, पेट की अंदरूनी परत से संबंधित है। एमले एमालाइज, जो एमालेज है ये हमारे लार में पाया जाता है, एंजाइम है ये। बाइल जूस जो हमारा पित्त रस होता है ये लीवर में पाया जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेगर मेंडल द्वारा, ग्रेगर मेंडल के द्वारा पीरियोडिक आवर्त सारणी की खोज की गई थी और हेराल्ड सी उर्वे, हेराल्ड सी उर्वे द्वारा organic of origin molecule on earth, पृथ्वी पर कार्बनिक अणुओं की उत्पत्ति की गई। और चार्ल्स डार्विन द्वारा, चार्ल्स डार्विन द्वारा university of Vienna, Vienna university से ये संबंधित थे चार्ल्स डार्विन। और दिमित्री दिमित्री मेंडलीव, मेंडलीव की आवर्त सारणी, इसका राइट आंसर आपको हो गया option role of earthworm in soil fertility. Friends question number 69 का आंसर बी हो जाएगा। सॉरी फ्रेंड्स, जो ग्रेगर मेंडल थे इनके द्वारा, Gregor Mendel university of Vienna से रिलेटेड थे और जो हेराल्ड सी उरे थे ये origin of organic molecule on earth से रिलेटेड है, इनकी खोज इनके द्वारा की गई थी। नेक्स्ट जो है चार्ल्स डार्विन, ये role of earthworm in soil fertility. और लास्ट है दिमित्री मेंडलीव, इनके द्वारा आवर्त सारणी की खोज की गई थी। ऑप्शन बी आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा, ऑप्शन बी इसमें राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पर्सन दिए गए हैं और उनके एरिया क्षेत्र दिए गए हैं, आपको इसमें सुमेलित, सॉरी फ्रेंड्स ट्रॉफी दी गई है और स्पोर्ट्स दिए गए हैं, आपको बताना है कौन से ट्रॉफी किस खेल से रिलेटेड है। इसका जो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। जो बीसी रॉय ट्रॉफी है ये आपकी फुटबॉल से रिलेटेड है और इज, इजरा कप, इजरा कप आपका पोलो से रिलेटेड है, मुरुगप्पा गोल्ड कप आपका हॉकी से रिलेटेड है, नेहरू ट्रॉफी आपकी फुटबॉल से रिलेटेड है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 71 है, जेनिफर डोडोना ये किस क्षेत्र से हैं? ये केमिस्ट्री से, रसायन विज्ञान के क्षेत्र से हैं। रॉबर्ट विल्सन आपके इकोनॉमिक्स से हैं। एंड्रिया एम गीज ये आपके फिजिक्स से रिलेटेड है, भौतिक विज्ञान। लुइस ग्लुक नोबेल प्राइज विजेता व्यक्ति हैं ये, लुइस ग्लुक लिटरेचर से इन्हें नोबेल प्राइज भी दिया गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 72 है, According to 2019-20 budget estimate, what percentage of total expenditure is to be spent on salary, pension, interest payment and subsidy in Himachal Pradesh? ये हिमाचल प्रदेश बजट से रिलेटेड है। सैलरी, पेंशन, पेंशन भुगतान, ब्याज भुगतान, सब्सिडी पर हिमाचल प्रदेश में कितना खर्च होता है? इसका सही आंसर दिया है ऑप्शन सी उनसाठ प्रतिशत। अगला क्वेश्चन है, Mian Jawahar Singh, Badrinath, Jwala Singh were leader of which of the following revolutionary movement of Himachal Pradesh? जो मियान जवाहर सिंह और बद्रीनाथ और ज्वाला सिंह थे, ये हिमाचल प्रदेश का जो स्वतंत्र जो रेवोल्यूशनरी मूवमेंट हुआ था, आंदोलन हुआ था, क्रांतिकारी आंदोलन हिमाचल प्रदेश में हुआ था, ये किस मूवमेंट से रिलेटेड थे? इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, गदर पार्टी से रिलेटेड थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप इसको फिर से देख लीजिएगा, मियान, मियान जवाहर सिंह, बद्रीनाथ और S Jwala revolutionary movement of Himachal Pradesh से गदर पार्टी से रिलेटेड थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Himachal Pradesh cricket association stadium Dharamshala में प्रथम एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय मैच निम्नलिखित में से किन टीमों के बीच खेला गया? ये first one day international cricket match जो एचपीसीए स्टेडियम धर्मशाला में खेला गया था, ये जो कंट्री थे आपके इंडिया और इंग्लैंड के बीच ये खेला गया था। ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, no scenery in my opinion present such sublime and delightful contrast. This quote by G C Vernes is for which of the following district? इसी विचार से कोई भी प्राकृतिक दृश्य ऐसा उदात्त एवं रमणीय वैश्विक वैश्यमय प्रस्तुत नहीं कर सकता है। जीसी वर्नीज का स्टेटमेंट है। किस डिस्ट्रिक्ट के बारे में इन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था? इसमें जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कांगड़ा जिले के बारे में, कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट के संबंध में ये स्टेटमेंट दिया गया, ये कोट दिया गया। सॉरी फ्रेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, match the following combination and select the correct order. जो कोसी स्टेट है, आपको यहाँ पे बताना कौन सा करेक्ट ऑर्डर यहाँ पे है। इसमें जो सही ऑर्डर दिया गया है ये आपका ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओनली वन इज फॉल्स, इसमें पहला स्टेटमेंट गलत है और सभी सही हैं। Balsan state and upshot of ancient Sirmaur, Dhami state founded by descendant of Prithviraj Chauhan, Dharkot state, Dharkoti state founder ruler was Durga Singh, scion of house Jaipur Marwar. Option B इसका राइट आंसर हो जाएगा। ओनली वन फॉल्स है और सभी राइट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Mundro and Garo are known as the children of hypergamous union of which of the tribe. आपको बताना है जो मुंडरो और गारू थे ये <clears throat> कहाँ की ट्राइब है। इसका सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए स्वेंगा, स्वेंगलास, इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Kanchan form of marriage in Sikkim is exactly similar to which of the following marriage system of Himachal Pradesh. जो कंचन फॉर्म है सिक्किम का हिमाचल प्रदेश के किस विवाह प्रथा का समरूप है? इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी दारोस, दारोस इसका राइट आंसर होता है, डब डब के नाम से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, the Jat tribe of Himachal Pradesh are follower which of the following. जो जाट हिमाचल प्रदेश की जाट ट्राइब है किस धर्म को मानते हैं? इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए बुद्धिज्म को ये मानते हैं।
अगला क्वेश्चन है, Sultan Mahmud Ghaznavi attack Nagarkot fort in 1009 AD. इसमें से आपको बताने कौन से कोड यहाँ पे सही हैं, सही कोड का आपको चयन करना है। इसमें राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, 1 और 4 कोड जो यहाँ पे सही है, 1 और 4। सुल्तान मोहम्मद गजनवी अटैक नागरकोट 1009 में इसने आक्रमण किया था नागरकोट दुर्ग पर, और अमीर तैमूर की वापसी के पश्चात हरिचंद 1405 में कांगड़ा के सिंहासन पर आरूढ़ हुए थे। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 81, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा डी, इसका राइट आंसर हो जाएगा 2 और 4। कांगड़ा के राजा संसार चंद ने बिलासपुर राज्य पर 1796 आक्रमण किया। 24 अगस्त 1809 को महाराजा रणजीत सिंह ने कांगड़ा दुर्ग पर आधिपत्य कर लिया था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 82, which of the following are not true about folk dance fair and festival of Himachal Pradesh की फोक डांस के संबंध में कौन सा कथन सही नहीं है, आपको रॉन्ग ऑप्शन बताना है। इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option D, none of the, कोई भी यहाँ पे सही ऑप्शन नहीं है, कोई भी, कोई भी यहाँ पे स्टेटमेंट यहाँ पे रॉन्ग नहीं है, सब सही है। खैरात और उज, उज जामा are famous for dance Himachal Pradesh के हैं। भुंडा, शांत और भोज को पहाड़ी लोग कुंभ के समान महत्व देते हैं। Minjar fair start on the second Sunday of Sawan. Cham is sacred mask dance perform only by lamas. सभी स्टेटमेंट राइट है, नन ऑफ this इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है which of the following is not correct, कौन सा कथन सत्य नहीं है। इसमें जो सही कथन आपको, जो गलत कथन है वो बताना है। इसका सही, सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, सभी यहाँ पे गलत ऑप्शन, गलत स्टेटमेंट दिए गए हैं, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है Chamba, Kullu, Kinnaur are consider the most susceptible of landslide threat. Chamba, Kullu और किन्नौर भूस्खलन के लिए अति संवेदनशील है। इसमें से आपको बताना कौन से स्टेटमेंट सही है। इसमें 1, 2, 3 सभी स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। Option A, hmm, Huma valley of Una district has hardly any natural drinking water source and as per the study of central water board Kalakamba valley in Sirmaur district has exploited the least underground water. तो यहाँ पे जो सारे ऑप्शन यहाँ पे ऑल ऑफ दी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो सॉरी फ्रेंड्स 1 2 3 स्टेटमेंट इसके राइट राइट आंसर हो जाएंगे। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें आपको सही स्टेटमेंट बताना है। यहाँ पे जो सही स्टेटमेंट है 1 और 2, the per capita income at current prices as first revise estimate for the year 2019 and 20 witness an increase of 6.2% and as per the revised estimate contraction in economy 2021 was expected to around 7.9% as on the December 2020। First and two statement यहाँ पर राइट है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश के समाज कल्याण कार्यक्रमों के संबंध में कौन से कथन सही नहीं है। इसमें जो कथन सही नहीं है आपको वो बताना है। इसका राइट आंसर आपका option D, none of these सभी ऑप्शन यहाँ पर सही है, इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, कौन से करेक्ट स्टेटमेंट है।
इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option D, one two three statement यहाँ पे सही है, फोर वाला स्टेटमेंट यहाँ पर रॉन्ग हो जाएगा। Himachal Pradesh is the first state to pioneer the district good governance index G D G G I for measuring the governance governance performance on the seven themes. Himachal Pradesh सात विषयों पर शासन प्रदर्शन को मापने के लिए जिला सुशासन सूचकांक में अग्रणी होने वाला राज्य है। और the idea of D G G I was obtained from the Public Affair Centre Bengaluru Himachal when Himachal was rank first among twelve small state on Public Affair Index. Third statement है, हिमाचल प्रदेश ने फैसला लिया कि डी जी जी आई आर्थिक एवं सांख्यिकी विभाग की नियमित कवायद होगी। तो तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे राइट हो जाएंगे, ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement is not correct about the banking system in Himachal Pradesh में बैंकिंग सिस्टम के संबंध में कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है? इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा option D, only two statement यहाँ पे रॉन्ग है, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, फर्स्ट थर्ड एंड सेकंड ये राइट स्टेटमेंट है, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, NABARD consultancy services was not involve in which of the following assignment during the financial year दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार बीस इक्कीस। नाबार्ड वित्तीय वर्ष 2021 के दौरान नाबार्ड कंसल्टेंसी सर्विस निम्नलिखित में से किस कार्य में शामिल नहीं हुई? इसका सही आंसर आपका हो जाएगा option A, none of these इसका राइट आंसर हो जाएगा। Which of the following statement is are correct, which of the following statement are correct, कौन से स्टेटमेंट यहाँ पे सही है? इसमें जो सही स्टेटमेंट है आपके फर्स्ट एंड सेकंड है। 2011 की जनगणना के अनुसार हिमाचल प्रदेश देश का एकमात्र राज्य है जहां 89.6 जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है, ये स्टेटमेंट राइट है। एग्रीकल्चर और बागवानी राज्य के प्रमुख श्रमिकों के लगभग 70% को रोजगार, प्रत्यक्ष रोजगार प्रदान करते हैं। यहाँ का जो मेन ऑक्यूपेशन है कृषकों का, श्रमिकों का, एग्रीकल्चर एंड हॉर्टिकल्चर है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट, गलत वाक्यों का चयन करना आपको। इसमें जो गलत वाक्य हैं ये टू एंड थर्ड ये रॉन्ग हैं। Bharat Net is an initiative of government of India to provide broadband services to municipality, ये रॉन्ग हो जाएगा, म्यूनिसिपैलिटी के लिए नहीं है। ऑल इंडिया में ये ब्रॉडबैंड सर्विस प्रोवाइड कराना गाँव में, ये ग्राम पंचायत स्तर पर है, म्यूनिसिपैलिटी नहीं है, ये रॉन्ग हो जाएगा। हिमस्वान ई राज्य ई गवर्नेंस योजना के तहत राज्यों में 2010 में हिमस्वान की स्थापना की गई थी, ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग हो जाएगा। Government of Himachal Pradesh has setup a state data centre at Delhi 2020 में, ये सही है और ये फर्स्ट स्टेटमेंट भी राइट है। इस प्रकार से ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। Which of the following correct about the Himachal Pradesh town and country planning act 1977 के संबंध में कौन से कथन सही हैं? इसमें जो सही कथन है ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा और सभी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है direction for question 93 and 95, match first and list first and second correct answer the given code. 93 से जो 95 क्वेश्चन आएंगे इसमें कोड है, ऑथर दिए गए हैं, उनकी बुक आपको बतानी है। इसका जो सही कोड हो जाएगा ऑप्शन डी इसका सही कोड हो जाएगा। जो हरमन गोट्स हैं इनके द्वारा the early wooden temple of Chamba book, book लिखी गई और W G Archer, W G Archer द्वारा ये कांगड़ा पेंटिंग लिखी गई और एम एस रंधावा द्वारा एम एस रंधावा द्वारा कांगड़ा पेंट, कांगड़ा वैली पेंटिंग लिखी गई। सॉरी फ्रेंड्स, जो एम एस रंधावा द्वारा कांगड़ा पेंटिंग लिखी गई और जोसेफ चार्ल्स फ्रेंच द्वारा हिमालयन आर्ट पुस्तक लिखी गई। एक बार फिर से देख लीजिएगा, जो हरमन गोट्स है the early wooden temple of Chamba लिखी गई और डब्ल्यू जी आर्कर द्वारा कांगड़ा पेंटिंग लिखी गई और एम एस रंधावा द्वारा कांगड़ा वैली पेंटिंग लिखी गई और जोसेफ चार्ल्स फ्रेंच द्वारा हिमालयन आर्ट लिखी गई। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूची वन और सूची दो सेंचुरी दी गई है। सूची में आपको बताना कौन सी सेंचुरी कहाँ पे है। बांदली सेंचुरी, बांदली जो अभ्यारण्य है ये आपका मंडी में है, हिमाचल प्रदेश मंडी में। और जो दरंग घाटी सेंचुरी है ये आपकी शिमला में है। और जो गमगुल साइभेगी सेंचुरी है ये आपकी किन्नौर में है। और लिप्पा अरसांग सेंचुरी ये आपकी अपर कैचमेंट एरिया ऑफ तीर। जो गैमगुल सेंबे सेंचुरी है ये चंबा में है और लिप्पा अरसांग सेंचुरी आपकी किन्नौर में है। तो इस प्रकार से ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जुंगटी टिडोन जंगली भव्यता का दृश्य मौन चिपेटा यहाँ पे दिए गए हैं, आपको इसको सम्मिलित करना है। इसमें जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, जो जुंगटी है ये सतलुज में है। इस एक सीन ऑफ सेल्वेज ग्रैंडियर जंगली भव्यता का दृश्य ये आपका टिडोग इसका सम्मिलित हो जाएगा। मौन जो है ये हिस्टोरिकल विलेज है और चेपटा जो है फाइन अवार्ड अवार्डेड बाय बिराद बिरादरी पंचायत के द्वारा जो फाइन अवार्डेड होता है ये चपेटा कहलाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये स्टेट से रिलेटेड जी एस के क्वेश्चन है, हिमाचल पीसीएस के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे डायरेक्शन दिया गया है, पैरा को ध्यान से पढ़े और उपयुक्त विकल्प 96, 97, 98, 99 का ये पैराग्राफ दिया गया है। यहाँ पे डिजर्टिफिकेशन मरुस्थलीकरण किसी पारितंत्र की जैव उत्पादकता की ह्रास को की उस प्रक्रिया की व्याख्या करने वाला शब्द है जिसके परिणाम स्वरूप उत्पादकता की हानि होती है। आपको यहाँ पे आंसर बताने हैं, desertification lead to decline in 96 का जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Biological productivity, where were the level of erosion highest, अपरदन का उच्चतम स्तर कहाँ है, आपको पैसेज के अकॉर्डिंग इसका आंसर देना है। इसमें जो आंसर हो जाएगा ट्रॉपिकल एशिया क्लाइमेट और deforestation adversity affect, deforestation adversely affect, वनोन्मूलन का दुष्परिणाम दुष्परिणाम सबसे अधिक होता है, ये आपका हाइड्रोलॉजी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेजर्टिफिकेशन ऑफन अकर इन, मरुस्थलीकरण प्रायो होता है, ये आपका गर्म मरुस्थलीय क्षेत्रों में होता है, हॉट डेजर्ट एरिया में होता है। Accelerated erosion chiefly occurs in, ये माउंटेन्स में होता है। त्वरित अपरदन मुख्यतः पर्वतों में होता है। तो फ्रेंड्स ये थे हंड्रेड ये थे hundred question state PCS Haryana P, ये सॉरी फ्रेंड्स Himachal प्रदेश पीसीएस 2020 में ये पेपर आयोजित किया गया था। 2020 का हिमाचल पीसीएस का पेपर है जो 29 सितंबर 2021 को एचपीएससी द्वारा एचपीएससी द्वारा आयोजित किया गया था।
Thanks for watching my video. जो चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जो भी जिस भी क्वेश्चन में आपको डाउट है आप कमेंट कीजिएगा। Thanks for watching video. नमस्कार, जल्द मिलते हैं नई वीडियो में।